जयप्रकाश चिकित्सालय में दवा वितरण में भारी अनियमितता, एनएचएम के कर्मचारियों को हटाकर हो रहा दवा घोटाला।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
जयप्रकाश चिकित्सालय भोपाल के ओपीडी विभाग में दवा वितरण में भारी अनियमितता हो रही है। सूत्रों की खबर माने तो Jaiprakash Hospital भोपाल में SardarVallabhbhai निःशुल्क दवा वितरण केंद्र में वर्ष 2021 से मरीज को दवा वितरण के लिए केंद्रीय औषधि भंडार से दवाएं करोड़ों रुपए की प्रदाय की जाती रही। दवाएं ऑनलाइन एवं ऑफलाइन के रूप में दी जाती रही। उक्त प्राप्त दवाइयों में सिर्फ ऑनलाइन दवाई की प्रविष्टि स्टॉक बुक में की जाती रही, परंतु ऑफलाइन की प्रविष्टि स्टॉक बुक में नहीं की गई। चिकित्सकों के द्वारा जो पर्ची दवाइयां मरीज के लिए लिखी जाती थी, दवाएं प्रदान करने के बाद उनकी प्रविष्टि वर्ष 2021 से वर्ष 2023 तक नहीं की गई। ओपीडी विभाग के मनमर्जी के तौर पर खर्च डाला गया। यहाँ तक कि दवाएं कितनी प्राप्त हुई, कितनी खर्च हुई, इसका कोई हिसाब विधिवत नहीं रखा गया, बल्कि अपने मन से खर्च डाला गया। वह मरीज के पर्ची के अनुसार नहीं है। इसका अगर विधिवत जांच की जाती है तो करोड़ों रुपए की दवाइयों का घोटाला उजागर होगा। सूत्रों की माने तो दवाइयों में धांधलेबाजी कर कीमती दवाइयों को बाजार में बेच दिया गया है। ये सब राजधानी में नाक के नीचे कार्य किया जा रहा है। इसकी जांच विशेष दल के द्वारा की जाए तो निश्चित ही गड़बड़ी पकड़ में आएगी। यहां तक हद हो गया कि उक्त कार्य हेतु एनएचएम के माध्यम से एक कंप्यूटर ऑपरेटर एवं फार्मासिस्ट की संविदा नियुक्ति की गई थी, परंतु उन दोनों कर्मचारियों से अन्य स्थान पर कार्य लिया जा रहा है, जिसके कारण पर्चियों की प्रविष्टि कट जिसके कारण पर्चियों की प्रविष्टि नहीं हुई तथा करोड़ों रुपए की दवाइयों का गोलमाल किया गया। जब उन कर्मचारियों की आवश्यकता दवा वितरण केंद्र में नहीं है तो ऐसे कर्मचारियों को तत्काल हटाया जाना चाहिए एवं उनसे वेतन की वसूली की जानी चाहिए। निश्चित ही सरकार द्वारा उनकी नियुक्ति दवा वितरण केंद्र में की गई थी तो पर्चियों की प्रविष्टि एवं दवाओं के रखरखाव की जिम्मेदारी भी इन कर्मचारियों की थी। सरकार की मंशा Jaiprakash Hospital को आदर्श अस्पताल बनाने की थी, लेकिन दवाओं में हो रहे घोटाले से अस्पताल की पूरी व्यवस्था पर ही प्रश्न चिन्ह लग गया। भोपाल से संवाददाता आशीष द्विवेदी की रिपोर्ट।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।